दोस्तों UppCs 2020 प्री का रिजल्ट आ चुका है। आ, सीटें बढ़ी हैं कुछ, लेकिन जो नंबर ऑफ कैंडिडेट लिए गए वो तेरह गुना लिए गए। लगभग साढ़े पाँच हज़ार लोग सेलेक्ट हुए हैं। कुछ एक्स्ट्रा बढ़ाए गए, दो सौ लोगों को एक्स्ट्रा बाद में रिव्यू किया गया और बढ़ाया गया उनकी सीट्स। लेकिन अगर नॉर्मल जनरल पीसीएस की अगर बात करते हैं, जिसके लिए सब लोग एप्लीकेबल होते हैं, उसके लिए मात्र साढ़े तीन चार हज़ार लोग ही सेलेक्ट हुए हैं। दोस्तों, मुझे अब लगता है कि पीसीएस प्री हमारे पीसीएस मेंस से ज़्यादा मुश्किल हो गया है और उसे क्रैक करना ज़्यादा मुश्किल हो गया है। मेंस तो आप जो दोगे वो दोगे आप, लेकिन पाँच लाख लोगों में से पहले वो तीन चार हज़ार पाँच हज़ार में आना ही एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग हो गया है। जब पीसीएस प्री इतना मुश्किल हो गया है तो अब उसके लिए ठीक से स्ट्रैटेजी बनानी ज़रूरी है, ठीक से पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है। आपके मटेरियल क्या होंगे, आप किन बुक्स को रेफर कर रहे हैं, कितना पढ़ रहे हैं, कितना रिवीजन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कई बार मैं इन सब बातों पे डिस्कस कर चुका हूँ। मैं अभी पिछले कुछ दिनों में कुछ क्वेश्चंस मेरे सामने आए। आ, कुछ स्टूडेंट ने मुझे कॉल किया और उन्होंने एक सवाल पूछा कि सर ghatna chakra कितनी इंपॉर्टेंट है, ghatna chakra पढ़ें या ना पढ़ें। दोस्तों, ghatna chakra किताबें जो है वो समसामयिकी ग्रुप जो है उनका एक बहुत फेमस किताबें हैं ghatna chakra की। अमूमन वैसे तो कई तरह की किताबें आती हैं, लेकिन जो ghatna chakra जो अभी हम यहाँ पे जिक्र कर रहे हैं वो है जो यूपी पीसीएस के लिए, प्री के लिए जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आते हैं, प्रीवियस ईयर मतलब जो 25 साल के अंदर जो क्वेश्चन आईएएस पीसीएस में आए हैं उनका एक विद सॉल्यूशन एक कंपाइलेशन है, इसके अंदर कंपाइल करके लिखा गया है। ये किताबें बहुत इंपॉर्टेंट रही हैं, बहुत फेमस रही हैं, लगभग सभी लोगों ने जो भी पीसीएस की तैयारी कर रहे होते हैं उन्होंने पढ़ा होता है। अगर मैं बात करता हूँ 2016-17 तक की, इनफैक्ट चलो अठारह तक की बात कर लेते हैं। 2016 17 18 तक दोस्तों लोग ऐसी स्थिति थी कि लोग सिर्फ ghatna chakra पढ़ के जाते थे, उसमें जो previous year question paper IAS के पीसीएस के आते थे वही ठीक से पढ़ लेते थे, और अमूमन कहा जाता है कि लोग प्री निकाल लेते थे, सिर्फ ghatna chakra पढ़ के ही लोग प्री निकाल लिया करते थे। ये बात थोड़ी पुरानी है, 2017-18 तक की है। लेकिन 2018 में जब पैटर्न चेंज हुआ और ये आई I S की तरह पैटर्न बना इसका, तो बहुत से वो लोग भी पीसीएस के कंपटीशन में आ गए जो लोग पहले पीसीएस का पेपर नहीं देते थे। जैसे यूपी के ही जो वो लोग जो आईएएस की तैयारी कर रहे हैं और इन और जो बाहर के स्टेट्स के लोग हैं, जैसे हरियाणा, खासकर हरियाणा से बहुत सारे लोग आए इसके अंदर। तो जो ये जब ये लोग आए, इन लोगों का आगमन हुआ और साथ में हमारे प्रभात कुमार जी की वजह से जो पेपर का स्टाइल ऑफ पेपर आया, क्वेश्चंस की जो क्वालिटी आई, आप देखोगे 2019 का वो बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल पेपर आया, कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन आया गया। ऐसे क्वेश्चन जो पीसीएस में नहीं पूछे जाते थे पहले, ये सब आईएएस में तो पीसीएस का थोड़ा सा ट्रेंड इस तरह का नहीं रहता था। उस तरह के क्वेश्चंस ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया जो आईएएस वाले बच्चे हैं। यही कारण है कि 2019 में मैक्सिमम लोग वो सेलेक्ट हुए प्री में जो लोग आईएएस की तैयारी करते थे। इसके ऊपर विवाद हुआ, जो कि जाहिर है विवाद होना था, विवाद हुआ और इलेक्शंस की डेट थोड़ी क्लैश की। 2022 में इलेक्शंस हैं और पीछे एक छः महीने से विवाद चल रहा है।
इसका ही नतीजा ये हुआ कि 2020 का जब प्री आया तो आप देखोगे क्वेश्चन पेपर वैसा ही है जैसा पीसीएस में आया करता था, थोड़ा सा फैक्चुअल। उन्नीस, बीस, उन्नीस में कॉन्सेप्चुअल आया, बीस, एक, बीस में फैक्चुअल आया, अठारह, उन्नीस में कॉन्सेप्चुअल आया, बीस में फैक्चुअल आया। तो फैक्चुअल पेपर ही पीसीएस, यूपी पीसीएस की एक निशानी रही है और जो लोग पुराने लोग तैयार करते थे वो इसी तरह के फैक्चुअल पेपर तैयार करते थे। लेकिन यहाँ पे एक थोड़ा सा चेंज आया इसके अंदर, खासकर दो तीन सालों से देखने, मुझे देखने को मिला है कि जो रिपीट क्वेश्चंस हैं वो रिपीट क्वेश्चंस उनकी जो तादाद है वो काफ़ी कम हो गई है। पहले जो ghatna chakra किताबें सफिशिएंट हुआ करती थी पीसीएस प्री के लिए, और लोगों ने निकाला पीसीएस प्री, मैं, मैं जानता हूँ लोगों को जिन्होंने ghatna chakra पढ़ के निकाल दिया, पर्सनली मैं जानता हूँ उनको, ठीक है। लेकिन जब से ये, ये सब बवाल जो तो हुआ है, जब से ये, अ, प्रभात कुमार जी ने आईएएस की तरह पैटर्न बनाया और सब कुछ किया, अब देखने को मिलता है कि अब वो क्वेश्चन डायरेक्ट रिपीट नहीं होते हैं, डायरेक्ट रिपीट नहीं होते हैं, जो ghatna chakra से डायरेक्ट रिपीट नहीं हो रहे हैं। लेकिन दोस्तों उसके बावजूद भी मैं कहूँगा कि ghatna chakra इंपॉर्टेंट है और ghatna chakra को पढ़ना जरूरी है। दोस्तों ghatna chakra है क्या? जैसे मैंने पहले कहा, ghatna chakra एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक है। तो जब आप क्वेश्चन के कोई स्टैंडर्ड बुक से पढ़ेंगे तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो लगाने पड़ेंगे पता करने के लिए कि भाई किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। लोग गलती क्या करते हैं, लोग सिर्फ ghatna chakra पढ़ते हैं, जो कि बहुत गलत है। ये शुरू पहले भी गलत था और अभी भी गलत है। पहले भी मैं ये बात रिकमेंड करता था कि भाई सिर्फ ghatna chakra मत पढ़ो, अगर नए क्वेश्चन आ जाएंगे तो क्या करोगे। तो यही है कि आपको पहले तो एक स्टैंडर्ड बुक पढ़नी है, जब आप एक स्टैंडर्ड बुक पढ़ लेंगे तो उसके बाद ghatna chakra किताब लगाइए, आपको आइडिया मिल जाएगा किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। अगर दोस्तों डायरेक्ट रिपीट आ गया तब तो बहुत अच्छी बात है, और अगर डायरेक्ट रिपीट नहीं आया तो दोस्तों रिलेटिव रिपीट आता है। एक रिलेटिव रिपीट क्या होता है? देखिए रिलेटिव रिपीट होता है कि क्वेश्चन तो डायरेक्ट रिपीट नहीं हो रहा है वर्ड टू वर्ड, बट उससे आसपास जुड़ी हुई चीज़ें रिपीट हो रही हैं, वो टॉपिक रिपीट हो रहा है। तो ghatna chakra को ना सिर्फ आपको डायरेक्ट क्वेश्चन के लिए पढ़ना है जो रिपीट डायरेक्ट रिपीट क्वेश्चन करते हैं, बल्कि आपको रिलेटिव रिपीट क्वेश्चंस के लिए भी आपको पढ़ना है। पढ़ना है पर डिपेंड नहीं होना है। इतना करने के बावजूद भी कोई गारंटी नहीं है कि ghatna chakra से कोई क्वेश्चन फंस जाए, डायरेक्टली फंस जाए। तो थोड़ा कॉन्शियसली पढ़ना पड़ेगा। ghatna chakra पढ़ना बहुत जरूरी है, इसको बिल्कुल अवॉइड मत कीजिएगा, क्योंकि मुझे अभी भी लगता है कि दस पंद्रह बीस परसेंट तो क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं। अभी बीस का पेपर भी हुआ तो काफ़ी क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, लेकिन वो इतने रिपीट नहीं हुए हैं कि आपका प्री क्रैक कर दें। आपको हेल्प कर सकते हैं, सर्टन नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको दे सकते हैं, बट सिर्फ उन पर डिपेंड होकर आप उसको कुछ नहीं कर सकते। तो आपसे मैं यही बोलूँगा कि आप पहले तो सारे क्वेश्चंस को, अ, स्टैंडर्ड बुक से पढ़िए चैप्टर को, उसके बाद आप ghatna chakra की किताब पढ़ो, उसके बाद आप कोई मॉक test लगा लो, कोई दूसरी कोचिंग वोचिंग का कोई होता है या कोई किताबें आती हैं उसका एक मॉक test लगाओ जो, जो नए क्वेश्चन हो, नए तरह के क्वेश्चन हो। ghatna chakra से आप प्रीवियस क्वेश्चन कर रहे हो और मॉक test और स्टैंडर्ड बुक से आप नए क्वेश्चन कर रहे हो, तो आपका जो पूरा सेट ऑफ नॉलेज है लगभग कंप्लीट हो जाएगी।
अब अगर रिपीट आएगा तो चूँकि ghatna chakra से पढ़ा हुआ है आपने तो आप कर ले जाओगे, और अगर नया क्वेश्चन आएगा तो आपने स्टैंडर्ड बुक से पढ़ाई की हुई है और कुछ मॉक test दिए हुए हैं तो आप क्रैक कर ले जाओगे। तो इस तरह से एक होलिस्टिक पढ़ाई करोगे आप, होल पूरा कंप्लीट पढ़ाई करोगे, तभी जाके पीसीएस प्री निकलेगा भाई। क्योंकि मात्र चार हज़ार लोग जब सेलेक्ट हो रहे हो पाँच लाख लोगों में से, तो पीसीएस प्री बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। और कट ऑफ बहुत ऊपर नहीं जा रही है, कट ऑफ मात्र वही नब्बे के आसपास जा रही है, मुश्किल नहीं है। मैं कल भी मैंने अपने यूट्यूब पे बोला था कि भाई कि थोड़ा सा उन सब्जेक्ट्स को पढ़ो जो सब्जेक्ट्स से डायरेक्ट क्वेश्चन जल्दी आसानी से आ जाते हैं, पकड़ में आ जाते हैं, जैसे करंट अफेयर्स है, साइंस है, एनवायरनमेंट है। आप इस तरह से पढ़ो क्वेश्चन, देखो आप क्यों नहीं क्रैक करोगे भाई, आप क्रैक करोगे। अब प्रॉब्लम क्या है ना, गलत तरह से पढ़ाई करते हो आप लोग। आप सोचते हो कि हिस्ट्री पढ़ लो, अरे हिस्ट्री से नहीं आते भाई, मैं तीन साल चार साल से कह रहा हूँ मैं, हिस्ट्री से प्री के क्वेश्चन आप नहीं क्रैक कर पाओगे, दो चार पाँच कर लो जाओगे, लेकिन उस पर डिपेंड नहीं हो सकते। उसी तरह से ghatna chakra पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, बट उस पर डिपेंड नहीं हो सकते उसके ऊपर। तो उम्मीद करता हूँ जो मैं बताना चाहता था वो आप समझ गए होंगे। आप एक पूरी होलिस्टिक पढ़ाई कीजिए, एक स्टैंडर्ड हर सब्जेक्ट की एक स्टैंडर्ड किताब पढ़िए, साथ में ghatna chakra पढ़िए और फिर मॉक test लगाइए। इस तरह पढ़ाई करेंगे तब जाके आप अपने आप से उम्मीद कर सकते हो कि प्री क्रैक होगा। प्लस अगर कोई दिक्कत आ रही है, अगर नोट्स नहीं मिल पा रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है और गाइडेंस से पढ़ना चाहते हैं, तो जो हमारा Online course चलता है uppcs का, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। पूरी जिम्मेदारी हमारी है, हम आपको नोट्स भी देंगे, आपका test भी लेंगे, आप ghatna chakra भी कवर कराएंगे, हर चीज़ ए टू जेड सब कुछ कवर कराया जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया हुआ है, उस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। बहुत ही मिनिमम फीस है, थोड़ी सी फीस तो इतना तो एफर्ट कर सकते हैं। आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, पैसा तो कमा ही लोगे आप, पीसीएस में जिस दिन बन जाओगे तो कमा ही लोगे पैसा, ठीक है। बाकी कोई और डाउट्स हो, कुछ समस्या हो तो मुझे कॉल कीजिएगा और डाउट्स डिस्कस कर लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, धन्यवाद।